दोस्तों, आज मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, क्या आप अपने बिजनेस के Turnover से खुश हैं या अपनी कंपनी को Next Level पर ले जाना चाहते हैं? और Next Level पर ले जाने के लिए आप हमेशा सेल कैसे बढ़ाएं, Turnover कैसे बढ़ाएं, प्रॉफिट कैसे बढ़ाएं, कॉस्ट कैसे कम करें या स्टाफ के मैनेजमेंट पे हमेशा उलझे रहते हैं? फ्रेंड्स, आज बहुत सारी कंपनी इन्वेस्टर से funding लेकर और अपनी कंपनी में उनकी मेंटोरशिप और गाइडेंस के अंतर्गत बहुत अधिक तरक्की कर चुकी हैं, जैसे ओला, ऊबर, जोमेटो, स्विगी और बहुत सारी कंपनी। अगर आप भी इन्हीं कंपनीज की तरह बहुत अधिक ऊंचाई तक जाना चाहते हैं तो आपको ये समझना होगा कि अपने बिजनेस में funding कैसे प्राप्त करें। किसी भी बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए यदि आप funding प्राप्त करना चाहते हैं तो आपके पास एक बेहतरीन बिजनेस आइडिया और business proposal होना चाहिए। और एक बढ़िया business proposal कैसे डिजाइन होता है, इसकी एक पूरी इंफॉर्मेटिव वीडियो मेरे Mettas Club के इस यूट्यूब चैनल पर दी हुई है। आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक में वो वीडियो देख सकते हैं। और proposal डिजाइन करने में फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरी टीम को Contact कर सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा वो कौन-कौन सी कंपनीज हैं जिन्होंने अच्छे Investors से अपनी कंपनी में इन्वेस्टमेंट लेकर अपनी कंपनी को बहुत अधिक ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया है। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि किस इन्वेस्टर ने किस कंपनी, किस स्टार्टअप या किस कंपनी के एक्सपेंशन में कितनी funding की। इसी के साथ-साथ आप ये भी समझ पाएंगे कि वो कौन-कौन से Investors हैं जो स्टार्टअप में, बिजनेस एक्सपेंशन में या कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस video को पॉज करके उन सभी Investors की लिस्ट बनाएं और अच्छे business proposal के साथ उन्हें अप्रोच जरूर करें। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस स्टार्टअप में किस इन्वेस्टर ने कितना पैसा इन्वेस्ट किया। डॉक्टर केयर जो एक बेंगलोर की कंपनी है, 2016 में ये कंपनी शुरू हुई और कंपनी को 6 लाख डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट मिला। 6 लाख डॉलर का ये investment M power solution company ने किया और डॉक्टर केयर का उद्देश्य था कि वो 50,000 क्लाइंट को अपनी सेवाएं दे और 2020 तक लगभग 6 लाख कंज्यूमर तक अपनी सेवाएं पहुंचाने के लिए कंपनी कार्यरत है। नेस्ट अवे जो होम रिटेल से रिलेटेड एक कंपनी है, टाइगर ग्लोबल ने इस कंपनी में 10 मिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट किया। स्क्वाट्स जो 2016 की एक स्टार्टअप कंपनी है, सुनील शेट्टी फिल्म एक्टर ने इस कंपनी में 50 मिलियन का इन्वेस्ट किया और ये कंपनी एक फिटनेस इंडस्ट्री से संबंधित कंपनी है। इसका उद्देश्य है कि फिटनेस इंडस्ट्री में ज़्यादा से ज़्यादा जॉब प्लेसमेंट अवेलेबल कराए। फिटर्निटी जो फिटनेस स्टार्टअप कंपनी है, इस कंपनी में 4 मिलियन का इन्वेस्टमेंट सेंस वेंचर्स ने किया। यहां तक कि टिकटॉक जैसी कंपनी में भी 1.3 बिलियन का इन्वेस्टमेंट वॉल स्ट्रीट कंपनी ने किया। और 2017 में फ्लिपकार्ट में सॉफ्ट बैंक ने 2.5 बिलियन का इन्वेस्टमेंट किया। ओयो रूम जो एक बहुत फेमस स्टार्टअप है, उसमें 800 मिलियन का investment soft bank, Sequoia Capital and Life Speed Venture ने किया। तो फ्रेंड्स, बिजनेस को एक्सपेंशन पर ले जाने के लिए ज़रूरत है बिजनेस के सिस्टम को समझने की, एक अच्छा business proposal डिजाइन करने की और सही तरीके से एक इन्वेस्टर को अप्रोच करने की। अगर आप अपने बिजनेस में, अपने स्टार्टअप में या बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए funding लेना चाहते हैं तो आपको मेरे कुछ टिप्स को फॉलो करना होगा। Number one, make a beautiful business proposal. Number two, make a list of investor और इन्वेस्टिंग कंपनीज। और इसके लिए आप इस video को दोबारा देखें, जिन जिन इन्वेस्टिंग कंपनीज के नाम मैंने आपको बताए हैं उन्हें अपनी डायरी में नोट करें। नंबर थ्री, अगर आप अपने बिजनेस में बहुत कम समय में बहुत अधिक सफलता हासिल करना चाहते हैं तो अपना Mentor ज़रूर बनाएं और ध्यान रखें कि आप किस इंडस्ट्री में हैं और किस तरह का Mentor आपको आपकी सक्सेस में सपोर्ट कर सकता है। चाहे वो कोई सफल बिजनेसमैन हो सकता है, अच्छा Motivational Speaker हो सकता है, बिजनेस ट्रेनर हो सकता है, किसी कंपनी का सीईओ या फाउंडर डायरेक्टर हो सकता है। उनके टच में आएं, उनके संपर्क में रहें और उनकी गाइडलाइंस को अपने बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए ज़रूर इस्तेमाल करें। नंबर फोर, इन्वेस्टर को सही तरीके से अप्रोच करें और अप्रोच करने के जनरली तीन तरीके होते हैं। आप अपने बिजनेस के proposal मेल करें, proposal की हार्ड कॉपी उनके एड्रेस पर भेजें और पर्सनल कॉन्टैक्ट के थ्रू भी आप रेफरेंसेस के थ्रू भी उन Investors से, उन Mentor से मिल सकते हैं। साथ ही साथ गूगल पे ज़रूर सर्च करें कि स्टार्टअप funding इवेंट्स कहाँ-कहाँ हो रहे हैं, क्या-क्या उनकी डेट्स हैं, क्या-क्या उनकी टिकट्स हैं। कोशिश करें कि आप अधिक से अधिक स्टार्टअप funding इवेंट में पार्टिसिपेट करें, चाहे आप विजिटर के रूप में जाएं, चाहे आप एग्जीबिटर के रूप में जाएं। फ्रेंड्स, business proposal को डिजाइन करते समय किन पांच महत्वपूर्ण चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, इसके बारे में मैं आपको एक बार बता देता हूं। नंबर वन, किस प्रोडक्ट या सर्विस को लेकर आपने अपना business proposal बनाया है उसकी पूरी डिटेलिंग आपकी प्रोफाइल में होनी चाहिए। जब आप उस बिजनेस को मार्केट में लॉन्च करेंगे तो उसकी एक्सपेक्टेड Turnover क्या होगी, इसके बारे में भी क्लियरली डिफाइन होना चाहिए, क्योंकि किसी भी इन्वेस्टर को यह ज़रूर देखना होता है कि जिस बिजनेस में मैं पैसा इन्वेस्ट करने जा रहा हूं उससे कितनी Turnover उस बिजनेस में जनरेट होगी। उसके बाद में आपके ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या आने वाली है, जब आप उस बिजनेस को रेगुलर चलाएंगे तो कौन-कौन सी ऐसी ऑपरेटिंग कॉस्ट होगी जो आपको उस बिजनेस में पर मंथ या इन्वेस्टमेंट के रूप में खर्च करनी होगी। उसके बाद टोटल इन्वेस्टमेंट, टोटल Turnover में से टोटल खर्चा काटने के बाद कितना रेशियो ऑफ प्रॉफिट आपको बचने वाला है और भविष्य में आप अपने प्रॉफिट को किस तरह से इन्वेस्ट करके अपने business proposal को, अपने स्टार्टअप को और अधिक तेजी से आगे बढ़ाएंगे, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। और साथ ही साथ एक इन्वेस्टर को यह भी पता होना चाहिए कि आप किस तरह के कंज्यूमर के लिए वो प्रोडक्ट या सर्विसेज दे रहे हैं और किस तरह से आप अपने कॉम्पिटिटर से डिफरेंट हैं? जब आप इन चार पांच सवालों के जवाब अपने proposal में देंगे तो एक इन्वेस्टर आसानी से आपके business proposal में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होगा। फ्रेंड्स, यदि आपको proposal डिजाइन करने में, Investors को अप्रोच करने में या मेंटोरशिप में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप गाइडेंस के लिए मेरी टीम को Contact कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप इस video को केवल नॉलेज के लिए नहीं, प्लान ऑफ एक्शन के लिए देख रहे हैं। आप अपने बिजनेस का सही तरीके से प्लान डिजाइन करें और इस पर इंप्लीमेंट करें। फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई बेहतरीन बिजनेस आइडिया है और आप उस आइडिया को रियल फॉर्म में कन्वर्ट करके बहुत बड़ा रेवोल्यूशन देश के लिए, लोगों के लिए लाना चाहते हैं, तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि funding से रिलेटेड मेरे सारे वीडियो ज़रूर देखें और साथ ही साथ इंप्लीमेंटेशन करके बेस्ट business proposal डिज़ाइन करके सही तरीके से इन्वेस्टर को अप्रोच करें। और इसके बावजूद यदि आप एक कर्मचारी हैं, अगर आप एक एम्प्लॉय हैं, तो आप अपने ऑनर के साथ इस video को ज़रूर शेयर करें ताकि वो अपनी कंपनी में इन नियमों को इंप्लीमेंट करें और अपनी कंपनी का एक्सपेंशन करें, क्योंकि जब आपकी कंपनी का विकास होगा तभी आपका विकास होगा। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।